नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में आपका एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र विज्ञान का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक मेल जातक की हथेली है हमारे सामने, पुरुष हैं। हथेली का पूरी तरह से जो आकार है आयताकार है। आने वाले समय में ये बता रहा है जो आपका करियर का मामला रहने वाला है, उसमें बोलने से या मस्तिष्क शक्ति से जो काम ज़्यादा होता है, ज़्यादा चलता है, ऐसे कार्य में आपको जो है समृद्धि मिलेगी, सफलता मिलेगी। और जिस काम में भागा दौड़ी हो या शारीरिक मेहनत की ज़रूरत ज़्यादा हो, ऐसा काम आपके लिए ज़्यादा सुटेबल नहीं रहेगा। तो कहीं ना कहीं जो है चीज़ें कुछ बेहतर हैं, कुछ खराब हैं। अब यहाँ पे एक प्लस पॉइंट देखें, यदि आपके ऊपर भगवान बृहस्पति जी की अगर कृपा रहती है, कृपा हो जाती है, जो अभी जो है शनि की तरफ देख रहे हैं और बहुत ज़्यादा वीक अवस्था में है, गलत फल देते हुए दिखाई दे रहे हैं, अगर ये पुष्ट अवस्था में आते हैं, उपाय मैं आपको दे दूंगा, तो आपकी हथेली में एक बहुत बड़ा राजयोग बन रहा है। लेकिन अभी राजखंडित योग है, ठीक है ना, राजयोग को खंडित करता हुआ योग भी है, इसकी और भी आएंगे। पहले राजयोग के बारे में जान लेते हैं। बहुत शानदार राजयोग है और ये दो चीज़ों में से एक चीज़ देता है, या तो व्यापार देता है या तो व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करता है। इन्हीं दो चीज़ों में फलता है, इन्हीं दो चीज़ों में व्यक्ति फूलता है। फूलने का मतलब खाना पीना अच्छा होगा तो बॉडी बन जाएगी, और फलने का मतलब जैसे वृक्ष में फल आते हैं ना, तो अच्छा वृक्ष होगा तो बहुत अच्छे फल देता है और उसकी शान बढ़ती है। तो ऐसे ही फलना फूलना हुआ। अब यहाँ पे देखिएगा, ये आपकी सबसे लिटिल फिंगर है और ये इस तरह से हल्की मुड़ती हुई दिखाई दे रही है सूर्य की तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा आपके अंदर वर्तमान में है और आगे भी बनी रहेगी। यहाँ पे देखें तो ये इसके पहले पौरवे तक पहुंचती हुई दिखाई दे रही है, बहुत अच्छा है, व्यापार के लिए बहुत शानदार है, बहुत अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये जो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स रहेगी वो बहुत बेहतरीन रहेगी।
और अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो व्यक्तित्व है आपका आने वाले समय में उभर कर आ रहा है और स्वयं के बलबूते पे कुछ करने वाला जो व्यक्तित्व है अभी भी आपके अंदर मौजूद है। इस चीज के जो सर्वश्रेष्ठतम गुण है वो बहुत शानदार स्थिति में है। आप लोग अगर प्रैक्टिकल रूप में देखें तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों की जो बुद्धि होती है, जो दिमाग होता है, वो व्यापारिक बुद्धि होती है, व्यापारिक दिमाग होता है। ये व्यक्ति नौकरी भी कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में रहते हैं, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहते हैं और अपने जीवन काल में निश्चित ही सफलता की प्राप्ति करते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज है। दूसरी चीज अगर हम देखें तो आपका जो है ये वाला भाग भी इस तरह से शनि की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है, रिंग फिंगर। तो यश पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा आपके अंदर है कि मेरे को यश मिले, मेरे कार्यों को जो है सफलता की स्थिति मिले, विस्तार मिले उनको, और कहीं ना कहीं मेरा नाम हो। ये भावना आपके अंदर सूर्य के कारण नैसर्गिक रूप में वर्तमान समय में है। दूसरी बात देखें तो यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से बड़ी दिखाई दे रही है, मिडिल फिंगर से हल्की छोटी दिखाई दे रही है फोटो में। तो रिस्क लेने की जो क्षमता है वो आपके अंदर है, कुदरती जोखिम उठाने की जो ताकत है वो आपके अंदर बनी हुई है। और उसमें कहीं कोई नुकसान अगर हो भी जाए तो एक हद तक उसमें पुनः गिरकर उठने की क्षमता भी है। ये मति स्वभाव भी बना हुआ है। लेकिन कहीं ना कहीं ये आप ध्यान से देखें तो मिडिल फिंगर की तरफ पहुंचती हुई दिखाई दे रही है बराबर की स्थिति में, हालांकि है नहीं लेकिन दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि कहीं से एकाएक धन आ जाए, इसकी फितरत भी बहुत ज़्यादा रहेगी और छोटी सी सफलता भी पाएंगे तो ईगो प्रॉब्लम, अभिमान का पुट भी आपके अंदर बहुत ज़्यादा रहेगा। तो आपको इन दो चीज़ों से बचना है। एक तो कहीं से एकाएक धन आ जाए, इसकी फितरत नहीं पालना है, मन को कंट्रोल रखना है। दूसरा, छोटी सी जो है सफलता मिलने बैठ जाए, अभिमान का पुट जो आता है उस पर नियंत्रण रखना है, ठीक है ना। और हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र कहता है कि आपकी रिंग फिंगर अगर थोड़ी सी भी बड़ी हो, आपकी जो है इंडेक्स की फिंगर से और मिडिल फिंगर से छोटी हो जैसे आपकी है, तो निश्चित रूप से ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में सफल होता है। आप सफल होंगे, यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले लोगों में से एक होंगे, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और सफलता निश्चित ही प्राप्त करेंगे। अब इसमें राजयोग कहाँ है? इतनी सारी चीजें तो गिना दी हैं। देखिएगा, क्या होता है कि जब ये उंगली किसी भी तरह से लंबी हो और इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही हो और ये उंगली लंबी हो इस उंगली से और मिडिल फिंगर से छोटी हो और बृहस्पति का पर्वत शानदार रूप में पुष्ट अवस्था में हो, सुंदर अवस्था में हो, तो 99.9% मामले में ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करता है, उसमें सफलता पाता है। लेकिन एक परसेंट वो किसी परिस्थिति व सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में न जा पाया हो तो ऐसे व्यक्ति फिर व्यापार की तरफ जाते हैं और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करते हैं और व्यापार के कारण इनकी पहचान बनती है, व्यापार के कारण जाने जाते हैं। तो आपके हथेली में ये राजयोग है। लेकिन बृहस्पति कमजोर है, इसका फल नहीं मिल रहा है, तो ऐसी स्थिति में सरकारी नौकरी तो छोड़िएगा, अगर लग गई है, अगर लगी हुई है, पहले राजयोग का फायदा हुआ है और लग गई नौकरी, तो कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, अड़चनों का सामना करना पड़ता है। अगर व्यापार कर रहा है तो व्यापार में हानि को दिखाता है, व्यापार सही से नहीं चलता है, व्यापार में डगमग स्थिति रहती है, स्टेबिलिटी नहीं आती है। तो क्या करना है आपको, बृहस्पति जी का उपाय करना है, ठीक है ना। तो ये राजयोग पुनः आपका जो है जागृत हो जाएगा, आपको बहुत अच्छा फल देगा। अब यहाँ पे देखिएगा, ये इन दोनों के बीच में बड़ा गैप दिखाई दे रहा है ना, आप ध्यान से देखिएगा, दोनों उंगलियों के बीच, मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में ऊपरी सिरे में, ये ऊपरी सिरा है, टिप वाला जो भाग है, ये टिप वाला भाग होता है, ठीक है। तो इसमें देखिएगा दोनों के बीच में गैप है। इसका मतलब है जब भी आपकी कुंडली या हथेली में शनि साढ़े साती में हो, ढैया में हो, रुष्ट अवस्था में हो, अनबैलेंस हो, तब तब आपके जीवन पर इसका प्रभाव गहरा और लंबा पड़ेगा, काफी गहरा भी पड़ेगा और लंबा भी पड़ेगा, ठीक है ना। इस चीज को दिखा रहा है ये। ये उंगली भी देखिए पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ, स्पष्ट बता रही है वर्तमान समय को कि वर्तमान में बहुत ज्यादा मेहनत और बहुत ज्यादा ही परिश्रम करने के बाद चीजों में थोड़ा बहुत सफलता मिलती है और कई बार हो सकता है दौड़ा धोपी का काम भी बना रह सकता हो। इसमें जो है कोई दो राय नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, एक चीज है, आपकी बृहस्पति की उंगली भी मिडिल फिंगर की तरफ है तो धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में उपलब्ध है। ईश्वर में अडिग विश्वास है आपका, परिस्थिति चाहे कुछ भी हो लेकिन ईश्वर में विश्वास अडिग है।
इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं गैप दिखाई दे रहा है तृतीय पोरवे पे, तीसरे पोरवे में। किसके बीच में? तर्जनी मानी इंडेक्स की फिंगर के बीच में और मिडिल की फिंगर के बीच में, मध्यमा। इनका ये तीसरा पोरवा, ये पहला होता है, ये दूसरा होता है और ये तीसरा पोरवा होता है। यहाँ से नहीं गिनते हैं, ये तीसरा हुआ है, ये यहाँ से गिनता है, एक, दो और तीन, ठीक। तो तीसरे पोरवे में गैप है, ये जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक, थर्टी फाइव ईयर तक। धन के मामले में तीन चीजों में से एक चीज रखता है और रही होगी, या तो धन के मामले में संघर्ष रहा होगा, या तो खर्चीला स्वभाव बहुत ज्यादा रहा होगा, या इस प्रकार की सिचुएशन रही होगी कि धन के महत्व को समझा ही नहीं होगा। तो इन चीजों में से एक या दो चीज निश्चित रूप से आपके जीवन में रही होगी, इस चीज को ये बता रहा है, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा आपकी जो है वर्तमान स्थिति को देखते हैं। उससे पहले एक चीज को मैं बता रहा हूं, उसको ध्यान में रखें। आपका शुक्र पे स्थित जो अंगूठा है वो बता रहा है, और इस चीज को अपने जीवन में फॉलो जरूर करें। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये आपका अंगूठा है। पहला पोरवा से बहुत ज्यादा लंबा है दूसरा पोरवा, इसे अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे व्यक्ति अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करते हैं, अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करते हैं, और ये आपके ऊपर भी जो है लागू होता है। कहीं आपने धन लगाना था और किसी ने कहा लगा दिया, निर्णयों के कारण ऐसे लोगों का नुकसान होता है। बड़ा सोच समझकर आपको जीवन में निर्णय लेने हैं, ठीक है ना। देखिएगा, शुरुआती दौर थोड़ा सा पीड़ादायी भी ऐसे लोगों का रहता है। घर परिवार का भी सुख थोड़ा कम मिलता है, इसकी संभावना को ये बता, बताता है। तो जल्दबाजी से बचना है, अपना स्वयं का नुकसान कर बैठेंगे। बड़ा सोच समझकर आपको अपने जीवन काल में निर्णय लेने हैं, क्योंकि निर्णयों के कारण आपका नुकसान होगा और ये आजीवन ये फितरत रहेगी। तो इस चीज की ओर ध्यान देंगे तो नुकसान से बच जाएंगे, ठीक है ना। पहला ये है, ये तो हमेशा के लिए है, इस प्रकार से करना ही करना है। अब दूसरी दो तीन कंडीशन अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, वर्तमान में यहां से एक लकीर निकल रही है, यूं जा रही है, यहां से एक निकल निकल रही है, यूं जा रही है, इस प्रकार से, ठीक है ना। और यहां से निकलकर एक जा रही है।
अब ये राहु की लकीरें हैं, ये जीवन की लकीर को काट रही है, करियर और धन की लकीर को काट रही है, मस्तिष्क की लकीर का भेदन कर रही है, ठीक है ना। यहाँ पे इस लकीर को भी काट रही है और यहाँ पे जो राहु का पर्वत है उसमें गुणा का चिन्ह बन रहा है। देखिएगा, धन हानि होने की संभावना को बता रहा है। चाहे व्यापार कर रहे हो, चाहे कुछ और कर रहे हो, धन हानि हो सकती है। जरा संभल के रखें। अगर हो गई तो ठीक है, अब नहीं होगी। अगर नहीं हुई है तो बड़ी धन हानि होने की संभावना को दिखा रहा है, कहीं ना कहीं धोखे मिलने की संभावना है। ये बता रहा है कि आपका राहु खराब हो गया है। सबसे पहली मुश्किल कहीं ना कहीं जीवन में कदम कदम पर मुश्किल आती हुई दिख रही है। पैसे रुपए को लेके, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह उतार चढ़ाव झेलने पड़ सकते हैं और उसके कारण मा-, मानसिक तनाव बढ़ सकता है। इसकी तरफ ध्यान दीजिएगा और वाद विवाद से बच, बचिएगा। अगर वाद विवाद होगा तो कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी का मामला भी जो है बन सकता है और फिर वो मामला सुलटने वाला कम रहेगा। तो इसलिए कोई भी ऐसा काम न करे। अपना नुकसान हो तो होने जाने दीजिएगा, लेकिन किसी के साथ बहुत ज़्यादा विवाद में न फंसे, क्योंकि दो चार लाख रुपए का अगर नुकसान हो जाए तो आदमी जिंदगी भर उसको भरता रहेगा, कोई बात नहीं। लेकिन राहु ने एक बार जो है कोर्ट कचहरी के मामले में जो है हिसाब किताब कर लिया तो बहुत ज़्यादा परेशान करता है, ठीक है ना। तो अभी ये शुरुआती दौर है तो थोड़ा सा संभल कर रहिएगा, इसका मैं उपाय दूंगा तो निश्चित रूप से आप पूरी तन्मयता से करेंगे तो आपको फायदा होगा। ये बहुत ज़्यादा जो है दुष्परिणाम नहीं देगा। दूसरी स्थिति देखिएगा आपकी हथेली में, जरा ध्यान से देखिएगा और इस चीज को करिएगा। आप देखेंगे तो आपकी हथेली में, पूरी हथेली में जाल बना हुआ है, एक दूसरे को काटती हुई लकीरें हैं। कोई अच्छा चिन्ह बना रहा है, कोई कुछ बना रहा है, लेकिन सभी लाइनें जितनी भी हैं हथेली में एक दूसरे को काट रही है, ठीक। अब ये आपके वर्तमान समय को बता रही है। इनके प्रभाव से आपका जो वर्तमान समय है बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो गया है, ठीक है ना। ये कह रही है कि सबसे पहले आपका जो मन है, जो मस्तिष्क है, उस पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, कंफ्यूजन की स्थिति जन्म ले रही है और जो निर्णय लेने की आपकी क्षमता है वो क्षीण होती हुई दिखाई दे रही है। आप सही से निर्णय नहीं ले पा रहे हैं और लेते भी हैं तो वो निर्णय गलत साबित हो सकता है, इसकी ये इशारा कर रहा है।
दूसरा, इसका प्रभाव आपके आर्थिक क्षेत्र पे पड़ रहा है। आर्थिक रूप से आप बीमार हो रहे हैं, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। ये आपको दरिद्रता की ओर ले जा रहा है। आपके हाथ में कितना भी पैसा आ जाए, पैसा टिकेगा नहीं, बरकत की बहुत ज़्यादा कमी होगी, धन के मामले में संघर्ष दिखा रहा है, नेगेटिव ऊर्जा है। तीसरा, इसका प्रभाव आपकी रिश्तों पे पड़ रहा है, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते हों, चाहे वो सामाजिक रिश्ते हों, चाहे वो प्रोफेशनल रिश्ते हों, व्यापारिक रिश्ते हों, इन रिश्तों में लगातार खटास आती हुई दिखाई दे रही है, शंकाएं पैदा होती हुई दिखाई दे रही है और इनकी तरफ से अच्छे परिणाम नहीं दिखाई दे रहे हैं। पांचवा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ रहा है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं आपको इसकी पीड़ा का सामना वर्तमान में करना पड़ रहा है। पांचवा अगर देखें, इसका प्रभाव आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। चाहे वो रोटी रोजगार का मामला हो, चाहे पैसों का मामला हो, चाहे काम धंधे का मामला हो, सब में अड़चने आ रही हैं तीव्र गति से। कार्य उस प्रकार से आगे नहीं बढ़ पा रहा है, बल्कि उसमें वो फंस रहा है, चीजें बहुत ज़्यादा फंस गई हैं, सफलता का स्तर घट रहा है और आपका व्यक्तित्व भी कहीं ना कहीं उस स्तर का नहीं रह गया है। तो देखिएगा, सबसे पहले आपने क्या करना है, इस नेगेटिव ऊर्जा को खत्म करना है। इसके लिए मैं एक प्राकृतिक क्रिया आपको दे रहा हूं, उसको विधिवत तरीके से करेंगे और प्राकृतिक क्रिया करने के बाद दिव्य योग ध्यान क्रिया तीन से चार महीने तक लगातार करेंगे तो धीरे-धीरे इसका प्रभाव कम होता जाएगा और जीवन में कहीं ना कहीं दृढ़ता आती जाएगी, शानदार स्थिति आपकी आती जाएगी। ठीक, अब एक चीज और देखिएगा, यहाँ पे देखते हैं तो आपका ये बृहस्पति की उंगली है और बृहस्पति का पर्वत देखें तो शनि की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है। परिवार को लेके भी ये चिंताओं को बताता है कि परिवार को लेके भी कुछ चिंताएँ मन और मस्तिष्क में रह सकती हैं। और दूसरा देखें, ये बिल्कुल साधारण स्थिति में बैठ गए हैं। इस स्थिति में ये आपके अंदर भी बहुत ज़्यादा साधारणता दे रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, यश प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बहुत ज़्यादा बना रहेगा, स्वतंत्रता, लीडरशिप की चाह भी बनी रहेगी, लेकिन धन के मामले में भी कहीं ना कहीं जो है सामान्य स्थिति अभी बनी हुई दिखाई दे रही है। भले ही यहाँ पे जो है धीरे धीरे मछली का चिन्ह बन रहा है, आगे जो है ठीक रहेगा इसकी ओर ये इशारा कर रहा है, लेकिन अभी ढैया में है तो ढाई वर्षों तक ये अपना प्रभाव देता हुआ दिख रहा है। मिडिल फिंगर के नीचे का अगर हम भाग देखें, शनि का पर्वत यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया है। बेवजह की मानसिक तनाव या कुछ ऐसी वजहें दे रहा है कि लगातार मानसिक तनाव बना हुआ दिखाई दे रहा है। सुबह उठने में थोड़ा आलस्य देता हुआ दिख रहा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बैठ गया है। शनि के कारण इस्तेमाल हो सकते हैं, धोखा भी मिल सकता है। थोड़ा सा सजग रहें, शनि की पूजा करें तो ये चीज़ें घटित नहीं होंगी। यहाँ पे अगर हम देखें तो इस प्रकार से ये मछली का शानदार चिन्ह बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी शनि सूर्य का पर्वत आपका बहुत ज़्यादा डाउन स्थिति में है। इसका मतलब है वर्तमान समय में जो आपके द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से सफलता की स्थिति में नहीं है। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर करके नहीं आ पा रही। ये प्रैक्टिकल रूप में आपको दिख रहा है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो न तो उसमें विस्तार मिलता है, न फैलाव मिलता है, न उसमें नाम मिलता है, न यश होता है, ठीक है ना। तो इस चीज़ को ये दिखा रहा है। ऐसे में व्यक्ति नौकरी करता है तो नौकरी में भी बहुत अच्छा नहीं रहता है, बहुत सारी अड़चने आती हैं, बहुत सारी दुविधाएँ आती हैं, न तो ग्रोथ मिलती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो, फिर भी उसको ग्रोथ नहीं मिलती है, उसको यश नहीं मिलता है। तो आपका सूर्य कहीं ना कहीं इस रूप में बैठा हुआ है। यहाँ पे एक चीज और है, ये स्पष्ट कह रहा है कि आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण आपका मानसिक, आपका शारीरिक स्वास्थ्य, आपकी जीवन की खुशहाली, आपके जीवन का उत्साह, आपके जीवन की ऊर्जा, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है। क्या करना चाहिए आपको? मैं एक सूर्य की उपासना और एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, विधिवत तरीके से करेंगे तो लाभ होगा।
यहाँ पे बहुत सारी लकीरें ऊपर की ओर हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बुध का पर्वत भी थोड़ा कमजोर दिखाई दे रहा है। जिस प्रकार की वाणी की शक्ति होनी चाहिए थी, जिस प्रकार की व्यापारिक क्षमता होनी चाहिए थी, लाभ होना चाहिए था, वो नहीं दिखाई दे रहा है। क्या करना चाहिए? देखिएगा, हरी सब्जी है, हरी दालें हैं, हरे फल हैं, ज़्यादा से ज़्यादा खाने में प्रयोग करें। सुबह ब्रश करने के बाद दो पत्ती तुलसी का सेवन जरूर करें खाली पेट। और सुबह स्नान करने के बाद एक चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम आता है, एलर्जी ना हो तो नहाने के बाद तीन महीने तक उन परफ्यूम को अपने बदन पे लगाएं। सुबह और शाम बोल बोल कर बिना माला जपे यथाशक्ति गायत्री महामंत्र का पाठ करें तो निश्चित ही आपको बुध की तरफ से अच्छे परिणाम मिलेंगे। निम्न मंगल अगर देखें तो दोनों निम्न मंगल ठीक है, ये थोड़ा सा क्षणभंगुर वाला गुस्सा पैदा करा सकता है, लेकिन ठीक है, फिर भी पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। चंद्रमा थोड़ा हल्का जो है बैलेंस अवस्था से हल्का डिगा हुआ दिखाई दे रहा है, थोड़ा मन को गड़बड़ कर रहा है, कई बार मानसिक परेशानी से ग्रसित कर रहा है। हो सकता है थोड़ा भावुकता आ सकती हो या इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाए। कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहेगा कुछ समय तक, कार्य में मन नहीं लगेगा, मन व्याकुल रह सकता है, मन भटक सकता है, मन खराब सा रह सकता है, इसकी संभावना दिखाई दे रही है। और थोड़ा पेट वगैरह का ध्यान रखें, थोड़ा हल्का सा जो है प्रॉब्लम आ सकती है, हल्की सी, दिक्कत वाली चीज़ नहीं है। हाँ, थोड़ा जब तनाव ज़्यादा आ जाए तो नींद आने में थोड़ा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है और सुबह उठने में थोड़ा जो है परेशानी नज़र आ सकती है। इस प्रकार की चीज़ें ये बता रहा है। शुक्र का हिसाब किताब देखें तो शुक्र कुछ अच्छे परिणाम दे रहा है, कुछ ठीक परिणाम नहीं दे रहा है। जो वास्तविक सुख होना चाहिए उसमें कमी करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन आगे के लिए ठीक है। यहाँ पे देखें तो हृदय रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। हाँ, आपकी महत्वाकांक्षाओं को बता रही है कि बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं आप। आपकी सोच वर्तमान में बहुत आगे बढ़ने की हो रही है। आपकी इच्छा भी कहीं ना कहीं इन सबसे ऊपर उठकर अच्छी स्थिति में पहुंचने की हो रही है। और इसके लिए अब आपको लगने भी बैठ गए, यार कुछ भी करना पड़े, कैसा भी प्रोसेस करना पड़े, इन किन प्रकारेण जो भी हो जाए वो करेंगे भी आप, ये भी दिखाई दे रही है। मस्तिष्क रेखा आपकी पूरी हथेली को पार कर रही है और एक तो जहां से जीवन रेखा मस्तिष्क रेखा का उदय स्थिति है वहां पे गैप भी है। स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं आप, आपके मन के मालिक हैं आप, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में बहुत ज़्यादा काम नहीं कर सकते हैं। स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व आपका है। थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से आप थोड़ा चीज़ों को बिगाड़ते भी हैं और मस्तिष्क रेखा बता रही है बहुत ज़्यादा सोचने वाले व्यक्ति हैं आप, प्रायो बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहने वाले व्यक्ति हैं। आपका जो मन है वो एकाग्रचित कम हो पाता है, लेकिन आने वाले समय में श्रेष्ठ सफलता भी आप हासिल करेंगे, लेकिन आपका जो मन है वो बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में भी डूबा रहेगा। ये आपकी मस्तिष्क की रेखा कह रही है। जीवन की रेखा देखें तो इस तरह से आती हुई केतु की तरफ जा रही है। जब ये रेखा केतु की तरफ जाता है तो व्यक्ति को जो सबसे बड़ी तरक्की मिलती है, ज़्यादातर मामलों में अपने जन्म स्थान से दूर मिलती है। जन्म स्थान में रहकर व्यक्ति इस प्रकार की बहुत ज़्यादा अच्छी तरक्की नहीं कर पाता है। दूसरी बात देखें, कर्म श्रेष्ठ करता है व्यक्ति, एक दिव्य आत्मा की तरह मोक्ष की प्राप्ति जरूर ऐसे व्यक्ति को मिलती है। आगे ग्रह स्थिति अगर ठीक होती है तो निश्चित तौर पे आने वाले समय में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा और आपके अंदर जो प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि है, जो सोचने समझने की शक्ति है, उसका आप लाभ कमाएंगे। अच्छा व्यक्तित्व तो आपका शानदार स्थिति में उभर कर आएगा मंगल के हिसाब से। करियर और धन की रेखा जो है बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी, तो ऐसे में करियर और धन के मामले में अभी स्टेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही है। कुल मिला के बात करें तो अभी जल्दबाजी से भी बचना है एक, दूसरा किसी विवाद में जानबूझकर भी नहीं फंसना है, गलती से भी नहीं फंसना है, कोर्ट कचहरी का मामला सामने आ सकता है और जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेने हैं। तीसरी बात है, थोड़ा सा जो है अब धीरे धीरे जो है पार्टनरशिप से अलग होना है। अभी तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, दुविधा है, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अपना हल्का नुकसान हो भी जाए कोई बात नहीं, लेकिन विवाद में नहीं फंसना है। और जब नेगेटिव ऊर्जा ठीक हो जाए, शनि वगैरह की स्थिति ठीक हो जाए, तब अगर आप व्यापार करें तो बहुत अच्छा आपका कहलाएगा। और अभी व्यापार का बिल्कुल भी समय दिखाई नहीं दे रहा है, व्यापार में हानि होने की संभावना भी दिख रही है। नौकरी चाकरी में भी बहुत अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है, तो इस समय जो है थोड़ा संभल के आपको चलना होगा। जो उपाय मैं दे रहा हूँ बेहतरीन तरीके से करेंगे, मन लगा के करेंगे तो अभी तो बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा, लेकिन जो चीज़ें आपके अंडर में आनी शुरू होगी वो 18 महीने बाद से ही चीज़ें आपके अंडर में अच्छी तरह से आनी शुरू हो जाएगी। उपाय जो करेंगे 6 से 8 महीने के बाद इसका परिणाम मिलना निश्चित ही आपको दिखाई देगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, उपाय विधिवत तरीके से लिख के दे रहा हूं, करिएगा, निश्चित ही लाभ कमाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।